Disc herniation या disc bulge क्या होता है? काफ़ी बार आपने देखा होगा कि एमआरआई रिपोर्ट में लिखा होता है Disc herniation या disc bulge हो गया है एल फोर फाइव पे या एल फाइव एस वन पे। अगर सिंपल भाषा में मैं आपको बताऊं तो इसका मतलब है वो डिस्क जो अपनी जगह से हिल गई है और या तो लेफ्ट में, राइट में या सेंटर में नर्व के पास में आ गई है। तो अगर आपकी रिपोर्ट में Disc herniation या बल्ज जैसी चीज़ें लिखी हैं तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि आपको slip disc हो गया और surgery की ज़रूरत है। नॉर्मली 95 टू 97% केसेस में इसमें कोई surgery की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसके सिम्टम्स नॉर्मली बैक पेन होते हैं जो कि एक्सरसाइज करते हुए या वेट उठाते हुए या चोट लगने की वजह से शुरू हुआ होता है, बट इसका पेन जो है वो ऑलमोस्ट छः हफ्ते तक रह सकता है, मतलब डेढ़ महीने तक। तो इसमें शुरू में हम रेस्ट कराते हैं, थोड़े दिन मेडिसिन देते हैं जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन होती हैं और धीरे धीरे पेशेंट को एक्सरसाइजेस पे शुरू कर देते हैं। नॉर्मली इसमें ऑलमोस्ट चार से छः हफ्ते में सब लोग ठीक हो जाते हैं। रेयरली कभी अगर इसका दर्द बहुत हो या परसिस्ट कर रहा हो तभी हमको इसमें एपिडुरल स्टेरॉयड इंजेक्शन देने की ज़रूरत पड़ती है, बट उससे भी ऐसा नहीं कि हर मरीज़ को ज़रूरत पड़े, लेकिन जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं और मरीज़ को आराम आ जाता है। रेयरली लेस देन 0.5% केसेस में कभी-कभी अगर पेशेंट का दर्द मेडिसिन से, एक्सरसाइजेस से या स्टेरॉयड इंजेक्शन से भी नहीं जा रहा, तभी हमको इसमें कोई एंडोस्कोपिक आरएफ जैसा प्रोसीजर करने की ज़रूरत पड़ती है। एंडोस्कोपिक आरएफ का मतलब है एक दूरबीन तकनीक से हम डिस्क का वो टुकड़ा जो कि पेन कर रहा होता है, जहाँ पे कि क्रैक आ गया होता है, जहाँ पे कि नसें इन्फ्लेम्ड होती हैं, उसको एक तरह से लेज़र थेरेपी से जला देते हैं, जिससे कि मरीज़ का दर्द चला जाता है। लेकिन इस प्रोसीजर की बहुत रेयरली ज़रूरत पड़ती है। नॉर्मली herniated disc में या disc bulge में surgery की ज़रूरत नहीं होती। अगर आपकी एमआरआई रिपोर्ट में disc bulge या हर्निएशन लिखा है तो नज़दीकी डॉक्टर को दिखाएं अपने, और बहुत अच्छा चांस है कि सिर्फ मेडिसिन से, एक्सरसाइजेस से ही आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। Thank you.